Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो अभी जो है सुबह का टाइम हो रहा है, साढ़े आठ से तो ऊपर ही हो रहे हैं। आज उठने में ना थोड़ा सा लेट हो गया और सोच के ही मैं सोई थी कि लेट उठूँगी, क्योंकि कल ही हम नेहा के घर से जो है वापस आए हैं और तबीयत बहुत ज़्यादा मेरी ख़राब हो रखी है। कल तो लाइव भी मैंने थोड़ा लेट की थी, बारह बजे के बाद स्टार्ट की थी और काफ़ी देर तक जो है मैंने बातें की, घंटा डेढ़ घंटे से ऊपर हो गया था। बहुत अच्छा लगा, बहुत सारी बातें मैंने शेयर करी आप लोगों के संग, अपनी फीलिंग, अपनी स्टोरी, बहुत कुछ मतलब शेयर किया था। लोग बहुत कम थे, फोर्टीन फिफ्टीन थे, लेकिन ये थे कि सब सुन रहे थे बहुत अच्छे से सारी बातें। तो मशीन मैंने बाहर निकाल के लगा दी है और अभी मैं सारी सीढ़ियाँ जो है अच्छे से ऊपर से साफ़ करती हुई लेकर आई हूँ। बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी हो रही थी। मैं गई थी ट्वेंटी सेवन यानी मंगलवार को नेहा के घर पे, और फिर इतने दिन बिता के कल यानी कि फ़र्स्ट जनवरी को हम लोग वापस आए हैं। और फिर देखिए मैंने सीढ़ियाँ जो है साफ़ करने के बाद जो कपड़े धुल चुके थे, अच्छे से ड्रायर हो चुके थे, वो छत पे ला के डालने स्टार्ट कर दिए। कुछ मैं पहले ही डाल चुकी हूँ, कुछ जो है अभी डालूँगी। तो अभी के जितने भी कपड़े हैं ना सारे दिया के हैं। नेहा के घर जाने से पहले मुझे मशीन लगानी थी, बहुत सारे कपड़े गंदे हो रखे थे, लेकिन उस टाइम पे मैं कपड़े जो है नहीं धो पाई थी और किसी ना किसी काम में बिज़ी हो गई थी, तो वो वाले कपड़े इकट्ठे हो गए थे। और फिर उसके बाद जो नेहा के घर पे जाने के बाद गंदे हुए वो सब भी, तो बैग भी जो है मेरा वहीं पे था मम्मी के घर पे, वो मैंने जतिन से मंगवा लिया है, क्योंकि मैंने कहा मशीन लगी है तो अभी तो मैं धो डालती हूँ सारे कपड़े। और तबीयत बताऊँ सच में बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखी है। अभी वीडियो में तो आप देख रहे हो ना मुझे काम करते हुए, काम करते हुए तो ना सच में कुछ पता नहीं चलता है। ये रहता है कि हमें ही करना है, हमें ही करना है, तो फिर लग ही जाती हूँ उठ के, क्या करूँ, कोई और तो करने आएगा नहीं, चाहे थोड़ा लेट उठूँ, चाहे थोड़ी देर के लिए छोड़ भी दूँ, है ना, करना खुद ही है, तो इससे अच्छा ना टाइम से कर लो। और मेरे को ना आज बहुत लेट हो गया था काम करते करते ना, बहुत ही ज़्यादा लेट हो गया था। तो मैंने ऊपर वाली तार पे कपड़े डाल दिए, उसके बाद ये सब ग्रिल व्रिल साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि इस पे भी कपड़े डालूँगी। इसको साफ़ करना बहुत ज़रूरी होता है, वरना फिर जैसे धुले हुए कपड़े डालो, थोड़े गीले कपड़े डालो, तो उसमें जो मिट्टी धूल मिट्टी लगी होती है ना इस ग्रिल पे, वो सब निशान बन जाते हैं उस पर। तो नीचे वाली भी साफ़ कर लूँगी। इन पे ना अधिकतर मैं अपने कपड़े डालती हूँ, तार पे सारे दिया के डाल दिए मैंने, और अभी जैसे मेरे धुलेंगे कपड़े तो मैं यहाँ पर डालती जाऊँगी। अभी तो नीचे लगा के आई हूँ तीसरा स्लॉट ना मशीन का, काफ़ी सारे कपड़े हो गए थे, लेकिन बेफिक्र हो गई हूँ मैं अब, क्योंकि धुल गए हैं सारे कपड़े। तो नीचे की ग्रिल भी मैंने अच्छे से साफ़ कर ली है, और इसको मैं साफ़ ही कर रही थी तो मैंने देखा कि ये जो आगे मैंने शेड डलवा रखी है ना, इस पर भी काफ़ी ज़्यादा धूल मिट्टी हो रही है, तो इसको भी मैं क्लीन करने लगी थी। झाड़ू से थोड़ा बहुत तो हट गया था धूल मिट्टी जो थी, लेकिन एक बार वो जो प्रेशर वाला पाइप आता है ना, उससे शैंकी ने वॉश करवाई थी ये, तो वो देखती हूँ मैं ऑनलाइन देखूँगी वो प्रेशर वाला पाइप, जिसकी वजह से ना अच्छे से क्लीनिंग हो पाएगी, एकदम क्लियर हो जाएगी छत वत ना बहुत बढ़िया तरीके से। अभी तो बस मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर रही हूँ, इसको इस तरीके से ऊपर चढ़ के साफ़ करने में बहुत मतलब डर भी लग रहा था, लेकिन ये है कि कर ही ली मैंने। मैं ना किसी से ये वाले काम नहीं करवाती, झाड़ू वगैरह लगाने वाले, है ना, खुद से ही करना ज़्यादा पसंद करती हूँ मैं। और ये दिया ना बहुत ज़्यादा मेरे को मतलब देख रही थी ताकि वो भी खुद भी आ जाए, बार बार बोल रही थी मम्मी मैं भी आ जाऊँ, मैं भी आ जाऊँ, तो मैंने उसे मना करा हुआ था, टाल रखा था। तो किसी तरीके से उसने अपने आप को रोका और नहीं आई वो। तो इतना सारा काम करने के बाद ना मैंने नीचे जाके जो है गर्म पानी लिया। बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी सी महसूस हो रखी थी, वैसे ही गला चौक हो रखा है एकदम, दर्द हो रहा है, खांसी हो रही है, जुकाम हो रहा है, बहुत प्रॉब्लम हो रही है मेरे को, ठंड बहुत लग रही है। तो बस थोड़ा बहुत समेट रही हूँ। केटल जो है लगाई है मैंने गरम के लिए, गरम पानी पीऊँगी, दवाई लूँगी। और फ़ोन देखो मैं चेक कर रही हूँ, मैसेज आया हुआ था दिया के स्कूल से कि
कि आपके बच्चे की जो है फ़ीस जो है फोर्थ जो किश्त जाती है ना पूरे साल में चार किश्तों में फ़ीस जमा होती है। तो मैं ऑलरेडी ना दिसंबर स्टार्टिंग में जब मैसेज आना स्टार्ट हुआ था उसके दो दिन बाद ही करा के आ गई थी। तो मैंने कॉल बैक किया, उनसे पूछा कि मेरे पास मैसेज आया, मैं तो ऑलरेडी जमा करा चुकी हूँ और मेरे पास स्लिप भी नहीं थी, इसलिए मेरे को थोड़ी सी और टेंशन हो रही थी बिकॉज़ तीन महीने की फ़ीस बहुत होती है यार, जनवरी, फरवरी, मार्च पूरा सेशन ही कंप्लीट कर दिया था मैंने फ़ीस जमा करके। तो वो बोलते हैं कि नहीं आपके बच्चे की आ गई, वो मैसेज सबको भेज रहे थे ना तो आपके पास भी फॉरवर्ड हो गया। तब थोड़ी सी मेरी टेंशन मतलब ख़त्म हुई, वरना मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में आ गई थी। एक तो वैसे बीमार हो रही हूँ, ऊपर से ऐसे ऐसे मैसेज आ जाते हैं ना और भी ज़्यादा टेंशन हो जाती है। ऐसे ही मतलब देखो आज मेरे पास मैसेज आया, पता है किस चीज़ का, मतलब न्यू ईयर का टाइम है ना, तो बस मैसेज आया मेरे पास कि दारू पी के वाहन ना चलाए। मतलब गया तो सबके पास होगा, लेकिन मेरे को बड़ा वो मन का यार बताओ मेरे पास भी आया मैसेज ये वाला। और फिर उसके बाद जो है मैं बात बात करने लगी थी और यहाँ पर सब चीज़ों पे ही हल्की फुल्की सी धूल जम रही थी। वैसे तो घर बंद था और मौसम भी कुछ इस तरीके का चल रहा है कि धूल मिट्टी नहीं चल रही है, लेकिन हल्की फुल्की सी डस्ट तो हो ही जाती है। ऊपर से घर में चूहे बहुत हैं, तो बस हर जगह मैंने थोड़ा थोड़ा सा जो है कर दिया है डस्टिंग। और ये वाले कवर सोफे के और कुशन कितने अच्छे लग रहे हैं ना। मैंने यहाँ पर ना अपने टी शर्ट डाली हुई है ये पर्दे की जगह पे, अभी देखती हूँ कुछ और डालूँगी यहाँ पे, अभी तो फ़िलहाल यही डाली हुई है। और ये वाली टी शर्ट ना इतनी वार्म है, इतनी वार्म है, और ये मैं ढूंढती रहती हूँ। आज मैंने मतलब जैसे वीडियो में देखा ना तो मुझे याद आया, वरना चलते फिरते मेरा ध्यान ही नहीं जाता कि मेरी टी शर्ट यहाँ पे टंगी हुई है। तो झाड़ू भी लगाती जा रही हूँ, साथ के साथ सामान भी झाड़ती जा रही हूँ। और दिया ना इस टाइम पर आ, खेलने में लगी हुई थी, आज वो स्कूल नहीं गई है क्योंकि हम आए थे कल और मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी थी, तबीयत मेरी बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। मेरे मतलब सीने में भी दर्द हो रहा है और पीछे बैक में भी बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और गले में बहुत ज़्यादा दर्द है, बहुत ही ज़्यादा दर्द है। झाड़ू लगा ली और अब जो है अंदर से स्टार्ट करूँगी पोछा लगाना। तो ये कमरा तो कुछ इस तरीके से ही आपको दिखेगा, देखिए भरा भरा सा दिख रहा है ना।
सबके घर में होता होगा एक स्टोर, एक भरा भरा सा कमरा। तो बस मेरा एक ये भरा भरा सा कमरा यही है, स्टोर तो नहीं कहूँगी इसको, लेकिन यही कमरा है। फिर मैं आ गई थी नहा के, बिल्कुल घर का सारा काम निपटा के, पूजा करके, किचन में कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या बनाऊँ, तो सोचा बेसन का चीला बना लेती हूँ। और उसके लिए मैंने बेसन लिया थोड़ा सा, उसके अंदर बेसिक मसाले ऐड कर दिए जैसे नमक, लाल मिर्च, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर नहीं डाला, थोड़ा सा मैंने इसमें अजवाइन डाला है बस, और कुछ मैंने इसमें ख़ास नहीं डाला। प्याज मन किया एक बहुत छोटी सी डाल दी, जो कि बिल्कुल मतलब आई नहीं रही थी, वाइट में भी नहीं आ रही थी, पता नहीं कहाँ खो गई थी सच में। तीन चीले बनाए थे मैंने और छोटी सी प्याज थी, खो गई थी बेसन के घोल में। तो बस आज कुछ इसी तरीके से आपको रेसिपी दे रही हूँ, कोई प्रॉपर नहीं है सच में, बस ऐसी वीडियो बन रही थी तो मैंने कहा चलो ये भी आगे कंटिन्यू करते हैं। बहुत दिन से मैंने व्लॉगिंग नहीं की, नेहा के घर रह के भी आ गई हूँ, मेरा मन ही नहीं कर रहा था। कहते हैं ना कि एक टाइम आता है इंसान डीप डिप्रेशन में जाता है, मैं थी वहाँ पर, सब कुछ कर रही थी, खुश थी, जैसे हर किसी के घर जाके होना चाहिए, मुँह नहीं बनाना किसी चीज़ को लेकर या जो भी है। मैं खुश थी बच्चों के साथ, बच्चे थे यार, बच्चे तो छोटे-छोटे हंसाते ही रहते हैं, सुनाया प्यारी सी दिया हमारी सोना, तो बस लगी हुई थी उनके साथ साथ, नेहा के साथ साथ मन लगा हुआ था। अजीब सा मेरे को बहुत टाइम से फील हो रहा है, मतलब एक होता है यार, एक टाइम पे ना मन करता है कि यार मर ही जाओ, ये वाली सिचुएशन भी आती है, सबकी लाइफ में आती है। उस टाइम ना इंसान ये नहीं सोचता मेरा छोटा बच्चा है, ये है, मेरी फैमिली है, क्या होगा क्या, उस टाइम नहीं सोचता, सच में इंसान नहीं सोचता है। अभी भी मैं जैसे बातें कर रही हूँ ना तो मेरे को बहुत बुरा सा फील हो रहा है सच में, लेकिन होती है सबके साथ सिचुएशन होती है ऐसी ना। तो मेरे भी पता नहीं दिमाग कहीं और था, रह रही थी मैं वहाँ पे, और अब फिर से अपने घर में आ गई हूँ, बिज़ी हो गई काम में, लेकिन कुछ चीज़ें करने का मेरा सच में मन नहीं कर रहा, पता नहीं बहुत टाइम हो गया। आप लोग कहोगे शायद मैं दीपक की वजह से या फिर और किसी उसमें, लेकिन नहीं यार, अपने आप से भी तो इंसान परेशान हो जाता है ना, वो एक अलग चीज़ है, है ना। लेकिन मैं खुद से भी परेशान हो गई हूँ किसी ना किसी वजह से।
और फिर यहाँ देखिए, मैं दिया के साथ लगी रहती हूँ, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करती रहती हूँ। नाश्ता हो गया है तो दिया यहाँ पे फैला के बैठी हुई थी। तो मैंने सोचा कि जब ये फैला के बैठी है तो थोड़ा इसको भी थोड़ा सा बैठने का जगह दे देती हूँ। इसने तो बिठा रखा है अपने टॉयज़ को यहाँ पर, अपनी बुक्स को पढ़ा रही है इन सबको। तो मैंने कहा सोफ़ा कम बेड है भाई, इसको खोल देती हूँ तो ये भी आराम से बैठ जाएगी, सॉक्स पहन के खड़ी हुई है फर्श पे ठंड चढ़ जाएगी। तो बस मैं यहाँ से ये सब चीज़ें हटाऊँगी। इसको पता नहीं है कि मैं क्या कर रही हूँ, इसको तो लग रहा है कि मम्मी सब सामान हटवा रही है, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि ये मेरे सामने यहाँ पर खेल ले। और मेरे बाल देखो बंधे हुए हैं इस टाइम पर, आप कहोगे ये कैसे बंधे हुए हैं, तो ये बंधे हुए हैं और ऐसे ही होते चले गए, ऐसे ही होते चले गए। तो यहाँ पर दियो को अभी तक नहीं पता था मैं क्या कर रही हूँ। ये देखो अभी जैसे मैंने ये खोला ना तो ये खुश हो गई थी। बस दिया के साथ लगी रहती हूँ, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करती रहती हूँ। वहाँ पे कोने पे इसका ही खेलने का सामान रखा हुआ है सारा का सारा ना, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ये लगाए रखती है, कॉपी किताब ड्राइंग कलर्स, पता नहीं क्या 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 करती रहती है। और ये इसका क्रिसमस ट्री यहीं पर लगा हुआ है। पहले तो मैं सोच रही थी जब नेहा के घर जा रही थी, पैकिंग कर रही थी, सब कुछ समेट के जाऊँ, फिर मैंने ऐसे ही रहने दिया। मैंने कहा चलो ऐसे ही रहने देती हूँ, आके भी खेल लेगी ये। और छुटपुट छुटपुट सामान देखो पीछे भी गिरा हुआ है सोफे के ना ज़रा सा, तो ये मैंने थोड़ा सा और खोल दिया है। फिर इसको थोड़ा सा और बंद कर देंगे और अच्छे से पहले तो इसको झाड़ लेंगे। अच्छा लगता है यार, अभी जैसे मैं वीडियो में देख रही हूँ ना, वीडियो में और भी अच्छा लग रहा है। बाकी कंफर्टेबल तो है ही, देखो आराम से दिया बैठेगी, दीवान सा बन गया एक, और खेलेगी। ये देखो मैडम वीडियो में आके अपना कुछ शॉर्ट दे दिया, अपना सामान दिखा रही है भाई। दियू बहुत खुश हो जाती है। ये सोना दीदी के घर से पेंसिल लेकर आई है, आधी घिसी हुई पेंसिल लेकर आई है, उसमें भी खुश है ये। और बाकी इन्होंने मेले में से बहुत छुटपुट छुटपुट सामान खरीदा था, जो कि मैंने मतलब वैसे दिखाया तो था कि मैंने क्या क्या लिया है, लेकिन इस तरीके से नहीं दिया था। करेक्टर वगैरह सब लेकर आई, जो जो सोना ले रही थी वो वो ये सब लेती जा रही थी। तो बस दियो ने ये सब चीज़ें खरीदी है। सो, मैंने ना इस पर ये गरम चादर भी बिछानी स्टार्ट कर दी है ताकि आराम से बैठ सके, और इसको एक ब्लैंकेट भी दे दूँगी दिया को निकाल के, ओढ़ भी सके, सो भी जाती है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे अकेली ना। तो बस बेडशीट में बिछा देती हूँ अच्छे से। और ये सामान ना अभी भी स्टिल देखो दिखाई जा रही है, मुझे खुद नहीं पता इन्होंने क्या क्या कितना कितना ले लिया था। ये देखो रबर दिखा रही है, और ये भी सोना दीदी के घर से लेकर आई थी, बिल्कुल मतलब सोंग सोंग के दिखा रही है कि स्मेल बड़ी अच्छी अच्छी है, बड़ी क्यूट सी। और ये भी देखो इरेजर है, ये कुछ इस तरीके से पूरा दिखा रही है आपको, निकल जाता है।
मेरे को तो पता ही नहीं सच में क्या क्या लिया था दोनों ने, मैडम ने हमारी। तो यहाँ पर जो है मैंने बेडशीट बिछा दी है, बाकी के जो कुशन्स वगैरह नीचे गिरे हुए हैं सब इस पे जो है सेट कर दूँगी। सबसे पहले तो जो ये सोफे का कवर था ना जो उतरा था, यही मैंने ऊपर टांग दिया है, ऐसे ही रहने दूँगी। अब देखो कब तक टंगता है ये, <laughs> देखते रहना। सोफ़ा कम बेड मैंने अब खोल ही दिया, इतना खुला रहेगा ताकि ये खेल सके आराम से बैठ के, क्योंकि फिर ये नीचे घूमती रहती है, दरी भी बिछाती है तब भी वही ठंड का डर रहता है। बाकी कुशन लगा देती हूँ यहाँ पे जितने भी थे, और बाकी ये जो खिलौने मैंने इसके हटाए थे वो सब इसके बच्चे जो हैं वो भी रख दूँगी। तो इस वीडियो को तो हम यहीं पर एंड करते हैं। होप सो आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और फैमिली फ्रेंड्स को सबको मेरी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। मैं लाइव भी आई थी, अच्छे से बात नहीं कर पाई थी, तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। फर्स्ट को भी व्लॉग नहीं किया, सेकंड को भी व्लॉग नहीं किया, क्योंकि देखो मेरे लिए व्लॉग डालना ज़रूरी है, मुझे भी पता है मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, अर्निंग भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर व्लॉग नहीं आ रहे हैं ना तो समझ लो वर्स्ट सिचुएशन है मेरी, सच में बहुत बहुत ज़्यादा हालत डाउन है, बस ये समझ लो। वरना मैं बिल्कुल ऐसे इतना गैप नहीं करती, मैंने बहुत गैप किया है पिछले महीने भी, मतलब दिसंबर लास्ट में भी कम से कम सात आठ दिन मैंने व्लॉग नहीं डाले।